वेलकम फ्रेंड्स, सुस्वागतम दोस्तों। हड्डी के जॉइंट में जो दर्द तथा सूजन होती है उसका मुख्य कारण जॉइंट के लिगामेंट, cartilage, टेंडन का कमज़ोर हो जाना तथा जॉइंट के चारों ओर जमा जो फ्लूइड है उसका कम हो जाना। अगर इन्हें रिपेयर कर दिया जाए तो दर्द तथा सूजन कम होने लगती है। इसके लिए कई अलग-अलग tablet बनाई गई है, उन्हीं में से एक tablet के बारे में आज के इस वीडियो में हम जान रहे हैं जो इन्हें रिपेयर करने में मदद करती है और ऑर्थोपेडिक डॉक्टर के द्वारा इस समस्या के लिए इस tablet को ज़्यादातर लिखा जाता है। वह tablet है chondroitin सल्फेट तथा Glucosamine कॉम्बिनेशन की tablet, जिसे आप मेडिकल स्टोर पर इसके ब्रांड नेम से खरीद सकते हैं। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि rejoint new tablet, mega freeflex tablet, flex guard tablet, m joint tablet और इनके अलावा भी किसी अन्य नाम से भी यह tablet आपको अपने एरिया में मिल सकती है। यह सभी ब्रांड्स एक दूसरे के सब्स्टिट्यूट है, मतलब एक ही जगह दूसरे लिए जा सकता है। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखें, इसका जो कॉम्बिनेशन है अलग-अलग आता है। एक कॉम्बिनेशन में तो chondroitin सल्फेट तथा Glucosamine सोडियम सल्फेट आता है तथा दूसरे में chondroitin सल्फेट के साथ Glucosamine पोटेशियम सल्फेट आता है। इसको आपको ध्यान रखना है, जो आपको डॉक्टर ने एडवाइस किया है उसी को लेना है। अगर सोडियम क्लोराइड लिखा है तो सोडियम क्लोराइड ले और पोटेशियम क्लोराइड लिखा है तो सिर्फ उसी को ही ले। साथ ही यह tablet पूरे भारत में प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र पर सस्ती दर में उपलब्ध है और वहां पर ये आपको इसके कॉम्पोजिशन से मिल जाती है, वहां पर ब्रांड नेम की आवश्यकता नहीं है। इस tablet में Glucosamine एक नेचुरल प्रोटीन है जो हमारे शरीर के द्वारा भी बनाया जाता है। यह प्रोटीन हड्डी तथा हड्डी जोड़ के आसपास की मांसपेशियों, लिगामेंट तथा टेंडन को मजबूती प्रदान करता है और जॉइंट के बीच में उपस्थित जो cartilage है, जिसे हम कुशन कहते हैं, फोम कहते हैं, आ, कोई कोई इसको गद्दा भी कहते हैं, इसको बनाने के लिए, इसके रिपेयर के लिए प्रयोग ली जाती है। साथ ही ये जॉइंट के आसपास जो फ्लूइड बना रहता है उसको भी बनाने का कार्य करती है। इस tablet में chondroitin सल्फेट एक ग्लाइकोसामिन ग्लाइकोन कंपाउंड है जो उस प्रोटीन को रोकता है जिस कारण से cartilage में सूजन तथा दर्द पैदा होती है या बढ़ती है। तो एक दवा सभी ऑर्गन को रिपेयर करती है और दूसरी दवा उन सभी में सूजन तथा दर्द को ठीक करती है। और ये दोनों ही दवाइयाँ सामान्य रूप से नेचुरल से हमारे cartilage में ही मौजूद होती है, इसलिए जब कमी आती है तो हमें tablet लेनी होती। अगर इस tablet के यूजेस को जानें, किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है, तो यह tablet एक प्रोटियोग्लाइकेन सिंथेसिस स्टिमुलेंट क्लास की दवा है जिसका प्रयोग मुख्य रूप से बोन एंड बोन जॉइंट से जुड़ी समस्या को देते हैं। जैसे यदि किसी मरीज के जॉइंट में गैप कम हो जाए, cartilage घिस जाए, तो उसमें तेज दर्द होता है, सूजन आ जाती है, जिस कंडीशन को हम osteoarthritis नाम से जानते हैं और इस स्थिति में को ज़्यादातर घुटनों में देखा गया है। इस समय यह tablet डॉक्टर के द्वारा मरीज को दी जाती है।
इसके अलावा यदि घुटने के आसपास लिगामेंट या टेंडन कमज़ोर हो गए हों, उस समय भी यह उन्हें रिपेयर करने के लिए, मजबूती प्रदान करने के लिए डॉक्टर द्वारा दी जाती है। और हो सकता है इसके अलावा भी किसी अन्य प्रकार की हड्डी से जुड़ी हुई बीमारी में ऑर्थोपेडिक डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर इस टेबलेट का प्रयोग करें। अगर इस टेबलेट के साइड इफेक्ट को जानें तो जनरली जो साइड इफेक्ट देखेंगे उसमें व्यक्ति को नोजिया, वोमिटिंग होगी, उल्टी मतली हो सकती है, दस्त लगना, सिर दर्द होना, थकान, अपच, कॉन्स्टिपेशन होगा, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, साथ ही पेट में गैस भी बन सकती है। यह सभी जो साइड इफेक्ट है टेम्परेरी है। अगर यह ज़्यादा नहीं है तो डरने की बात नहीं, लेकिन ये सीवियर हो जाए, ज़्यादा प्रॉब्लम करे तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से मिले, जैसे कि प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको दिया जा सके। अब यहाँ जान लेते हैं इस टेबलेट की क्या डोजेज होती है, कितनी मात्रा में मरीज को दी जाती है। सामान्यतः वयस्क तथा बुजुर्गों में यह टेबलेट दिन में एक बार लेने की सलाह दी जाती है और कई बार आवश्यकता होने पर डॉक्टर द्वारा दिन में दो बार भी दी जाती है, मगर इसे इससे ज़्यादा नहीं दिया जाता क्योंकि यह इसकी मैक्सिमम डोज है। यह टेबलेट कम से कम दो से तीन महीने दी जाती है और कई बार डॉक्टर द्वारा एक महीना छोड़कर एक महीना दी जाती है। अलग अलग डोज होती है, पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग उसे दिया जाता है। जब यह टेबलेट आपको दे तो इसे हमेशा खाने के बाद ही ले, यह आप ध्यान रखें। कुछ बातें जो ये टेबलेट लेते समय आपको ध्यान में रखनी है, उनमें से एक है, यदि आप डायबिटीज़ के मरीज हैं और डॉक्टर आपको यह टेबलेट एडवाइस कर रहे हैं तो इसके लिए आप डॉक्टर को ज़ोर से बताएं, जिससे कि जो डायबिटीज़ की दवाइयाँ हैं जैसे कि पायोग्लिटाजोन, ग्लिमेप्राइड, इसके साथ लेने पर इंटरेक्ट करती है, इसकी डोज को डिस्टर्ब कर देती है। इस कारण से डॉक्टर इसकी डोज को कैलकुलेट करके इसके साथ में लिखें। और यदि आपको किसी प्रकार की बीमारी है या कोई टेबलेट और भी चल रही है तो उसके बारे में भी अपने डॉक्टर को ज़रूर रूप से बताएं। और यदि कोई प्रेग्नेंट वुमन है, कोई प्रेगनेंसी की प्लानिंग करी है या कोई मरीज है जो 18 साल से कम उम्र का है तो उसमें यह दवा नहीं दी जाती। एक सवाल इस टेबलेट के लिए ज़्यादातर पूछा जाता है कि क्या यह वेज टेबलेट है? तो इस टेबलेट में मिलाई गई दवा Glucosamine, जो कि एक प्रोटीन है, इसको फंगस, फर्मेंटेड कॉर्न तथा एनिमल सोर्स से निकाला जाता है, इसलिए यह टेबलेट वेजिटेरियन डाइट में नहीं आती है। और इसी के साथ मैंने पूरी डिटेल इस टेबलेट के बारे में आपको बता दी है, जिसका फेमस ब्रांड है रीजॉइंट। उम्मीद करता हूं आपको इस टेबलेट की पूरी जानकारी मिलने के साथ वीडियो जरूर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और की भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने यूट्यूब चैनल लाना मरीज को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और जो पास में बेल आइकन है इसे दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन मिल सके और मेरे सभी वीडियो को देख सके। आप थे अपने दोस्त मोहित दादीज के साथ, देख रहे थे अपने यूट्यूब चैनल लाना medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.